Hello everyone, welcome to DCM classes. जैसा कि आप जानते हैं, एग्जाम 2024 के लिए हम subject wise important chapters, important questions जो है वो डिस्कस कर रहे हैं। साथ में प्रीवियस ईयर के जो पेपर हैं वो हम डिस्कस कर रहे हैं कि लास्ट ईयर क्या आया था, उसके बेसिस पे इस साल क्या आने का चांसेस है। तो आज बारी है B.Com पार्ट थर्ड के अंदर ऑडिट एंड Management Accounting. देखो इसमें दो पोर्शन, एक ऑडिट और एक Management Accounting. ऑडिट वाला पोर्शन तो थ्योरी है और Management Accounting वाला जो है वो न्यूमेरिकल पोर्शन है। तो सबसे पहले अपन इसका क्या देखें, सिलेबस। चलिए देखिए सिलेबस के अंदर अगर अपन देखें तो यहाँ पर पहला जो तीन यूनिट है वो तो आपकी थ्योरी है, ऑडिट वाला पार्ट है। किसका है? ऑडिट वाला, जिसमें ऑडिटिंग इंट्रोडक्शन दे रखा है, types of auditing, audit programme और इंटरनल कंट्रोल मेजर्स, ये आपके फर्स्ट यूनिट के अंदर दे रखा है। सारा की सारा थ्योरी है, वैसे आपको पता है। सेकंड में वाउचिंग, एक आपके verification and valuation of assets and liability, company auditor जिसमें अपॉइंटमेंट, रिन्यूअल और रेमुनरेशन था, और कंपनी ऑडिटर का इसमें राइट, ड्यूटी और लायबिलिटी थर्ड यूनिट में दे रखा है। फिर कंपनी ऑडिट और ऑडिट रिपोर्ट एंड सर्टिफिकेट्स, तो ये तो पोर्शन थ्योरी का है भाई। अब नेक्स्ट अपन फोर्थ और फिफ्थ में आए तो इसमें पहला चैप्टर Management Accounting इंट्रोडक्शन, ये थ्योरी है। बाकी आपका न्यूमेरिकल पोर्शन दे रखा है। देखो capital structure, theory of capital structure और ऑपरेटिंग लिवरेज, तीनों ही बहुत इजी चैप्टर हैं, ठीक है। इन तीनों को तो आपको अच्छी तरह करना है क्योंकि नॉर्मली एक क्वेश्चन इसमें थ्योरी का और एक न्यूमेरिकल का आता है। और आप अपने प्रीवियस ईयर के भी देखेंगे बहुत छोटे-छोटे क्वेश्चन और इजी क्वेश्चन आए हैं, तो 20 मार्क्स तो यहाँ पर आपको बिल्कुल छोड़ने ही नहीं है। दूसरी बात अपन करें फिफ्थ में, तो इसमें फाइनेंशियल स्टेटमेंट थ्योरी है, टेक्निक्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट में थोड़ा बहुत प्रैक्टिकल, वो बेसिकली थ्योरी ही है। रेशो एनालिसिस, ठीक है। अच्छा ध्यान रखना, कैश फ्लो आपके जो University of Rajasthan है उसके सिलेबस में ये क्या है, हट गया है, ठीक है। तो मैंने इसलिए जानबूझकर लिखा क्योंकि आपकी बुक में भी लिखा हुआ है, वो चैप्टर दिया हुआ है, लेकिन ये आपके सिलेबस में नहीं है। तो फिर ध्यान रखिएगा, रेशो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हर साल 20 मार्क्स का क्वेश्चन बनता है और ज़्यादा चांसेस होते हैं हमको रेशियोज गिवन होते हैं और बैलेंस शीट बनानी होती है, तो वो कंपेरेटिवली ईजी होता है। तो रेशो को अच्छी तरह कर लेना, 20 मार्क्स का यहाँ पर, तो 20 ये हो गया और 20 के तीनों, 1 2 3, तो ये चारों चैप्टर हो गए, तो 40 नंबर तो हो गए। बाकी फिर उसके ऊपर आपको तीनों यूनिट में थ्योरी देखना पड़ेगा। तो अपन पहले देख लेते हैं कि भाई प्रीवियस ईयर के पेपर क्या क्या आया हुआ है उसके अंदर, उसके अकॉर्डिंग इस साल क्या आने का चांसेस है वो हम यहाँ पर देखते हैं। देखो सबसे पहले 2023 लास्ट ईयर का पेपर देखें तो पहला यूनिट जो है आपका उसमें what is mean by audit और mention the objective and limitation of audit. तो वैसे भी पहला चैप्टर जो है वो तो सॉलिड तरीके से पढ़ना ही चाहिए क्योंकि ज़्यादा चांसेस रहता है उसमें से, ठीक है ना। तो ये पहला चैप्टर का जो है ऑडिट का मीनिंग, जो उसके इंपॉर्टेंस है, ऑब्जेक्टिव है, लिमिटेशन, वो पता होने चाहिए। दूसरा, what is the internal audit, how is essential audit and, uh, audit an instrument of managerial control and differentiate between the internal audit और internal check। ये दूसरा क्वेश्चन आया था लास्ट ईयर। थर्ड, सेकंड की बात करें यूनिट में तो इसमें vouching is a backbone of audit, मतलब प्रमा-, प्रमाणन अंकेक्षण की रीढ़ की हड्डी है, ठीक है। In the light of this statement discuss the importance of vouching given some case law. तो इसमें नॉर्मली क्या होता है, जब ऐसे चीज़ें गिवन होती है तो पहले मैंने आपको बाकी पहले बाकी सब्जेक्ट में भी बताया, हमेशा ये जैसे कोई सेंटेंस गिवन तो सेंटेंस को थोड़ा बहुत समझाना, ठीक है, फिर वाउचिंग मीनिंग वगैरह वो बताना है, फिर वही उसकी इंपॉर्टेंस ही बताने हैं आपको, ठीक है, तो वो चीज़ है। फिर how company auditor is appointed और explain the provision as per company act two thousand, तो अपॉइंटमेंट के जो मेथड्स हैं वो आपको इसके अंदर पूछे हैं। फिर उसके बाद में थर्ड में देखें तो critically examine the liability of auditor, auditor की लायबिलिटी पूछी है। फिर इसमें अलग-अलग आपको क्या दे दिया, what is the duty of an auditor in regarding, एक तो फॉरफीचर ऑफ शेयर के अकॉर्डिंग उनकी क्या ड्यूटी है, फिर issue of share at premium, underwriting commission, premium expenses, इनसे रिलेटेड उसकी क्या लायबिलिटी ड्यूटी बनती है वो आपको एक्सप्लेन करना है। फोर्थ में मैंने आपको कहा था देखो एक चैप्टर Management Accounting तो थ्योरी है, तो सिंपल मीनिंग, ऑब्जेक्टिव, स्कोप वगैरह पूछ लिया। साथ में ये बहुत छोटा सा क्वेश्चन आपको क्या पूछ लिया, कैपिटल स्ट्रक्चर का। अरे कैपिटल स्ट्रक्चर बहुत छोटा, देखो इसमें ये आप एज it is देखोगे तो इलस्ट्रेशन ही उठा के दिया है, ठीक है, तो इसको आप इलस्ट्रेशन अच्छी तरह घोट के पी जाना, सारा काम हो जाएगा। उसके बाद फिफ्थ में देखें तो देखो ये what do you mean by common size statement, जो कॉमन साइज स्टेटमेंट जो टेक्निक्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट है ना, उसमें कॉमन साइज स्टेटमेंट भी है, वो आपको बताना है। और साथ में ये रेशो का क्वेश्चन जिसमें बैलेंस शीट बनानी है और रेशो गिवन है, तो लगभग आपने अगर प्रैक्टिस की है, ठीक है, या नहीं की तो आप करोगे तो बैलेंस शीट वाले क्वेश्चन बहुत ईजी होते हैं, ठीक है। तीन चार रेशो ही ब-, काम ज़्यादा आते हैं उसके अंदर, जिसमें एक तो करंट रेशो, लिक्विड रेशो, एक आपका receivable turnover ratio, receive, uh, trade payable turnover ratio, या फिर इन्वेंट्री टर्नओवर, तो कुछ ही फॉर्मूले यूज आते हैं जिससे बैलेंस शीट आपके बन जाती है, ठीक है। अच्छा, उससे प्रीवियस ईयर का पेपर डिस्कस करें तो उसके अंदर भी <clears throat> ये discuss the basic principle of, uh, governing an audit, what is the audit principle. तो वो मैंने कहा पहला जो चैप्टर था ना वो अच्छी तरह से करना ही है, उसमें से लगभग किसी भी तरह से क्वेश्चन आता ही आता है। दूसरा देखें अपन इसके अंदर, तो ये रूटीन चेकअप अलग-अलग आपको पॉइंट्स दे दिए भाई। ये अब देखो five plus five plus ten, मतलब ये फाइव का, ये फाइव का, ये टेन का है, तो आपको उसी के अकॉर्डिंग लिखना है। फाइव का है तो उस लेंथ में लिखना है, ये टेंथ का है तो इसमें आपको टेन मार्क्स का है तो इसको में ज़्यादा लिखना है भाई मार्क्स के हिसाब से, ठीक है। फिर उसके बाद में ये <clears throat> auditor is not a valuer yet the intimately connect, uh, connection with the values, explain fully how you would the reconcile this statement. तो ये स्टेटमेंट है, इसको समझाना है आपको, ठीक है, किस तरीके से। तो अब स्टेटमेंट से ही शुरुआत करनी, खत्म भी उसमें, और बीच में जो एसेट्स का वैल्यूएशन होता है उससे रिलेटेड सारे आपको चीज़ें लिखनी होती हैं। फिर उसके बाद में ये आपको देखो इसमें भी दो पॉइंट अलग-अलग दे दिए आपको, ए और बी, ठीक है। थर्ड में भी आपको थ्योरी वाला ही, क्योंकि वो आपका क्या था, ऑडिट वाला थ्योरी वाला पोर्शन है। फिर बाद में फोर्थ में देखिए आप, फोर्थ में कैपिटल स्ट्रक्चर का क्वेश्चन दे रखा है, फिर वही ट्वेंटी मार्क्स का, और बहुत इजी क्वेश्चन है ये। ये आपका I think first वाला ही ऑपरेटिंग वाला दे रखा है। एक तो नेट ऑपरेटिंग, एक तो नेट इनकम थ्योरी थी, एक नेट ऑपरेटिंग इनकम थ्योरी, तो नेट ऑपरेटिंग इनकम अप्रोच का दे रखा है, ठीक है। तो बिल्कुल बहुत इजी क्वेश्चन था, ट्वेंटी मार्क्स में कहीं दिक्कत नहीं होनी चाहिए। फिर उसके बाद में नेक्स्ट उसके जो और भी था उसमें भी आपको क्या दे दिया, लिवरेज का क्वेश्चन दे दिया। तो मतलब दोनों न्यूमेरिकल दे दिए। क्या दे दिए, फोर्थ यूनिट जो है आपका उसमें दोनों ही क्या दे दिए, न्यूमेरिकल दे दिए। तो अगर आपके दोनों चैप्टर अच्छे किए, दो तीन चैप्टर थे उसमें बहुत छोटे छोटे से, एक तो लिवरेज, एक कैपिटल स्ट्रक्चर, एक थ्योरी ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर। तो देखो दोनों भी न्यूमेरिकल आ सकते हैं, ठीक है। और ये लास्ट रेशो का तो आना ही आना है। देखो वही बिल्कुल बहुत इजी, सेल्स गिवन है, सारे टर्नओवर बेस्ड ऑन सेल्स दे रखे हैं, तो एसेट्स निकल जाएगी, fix assets, current assets, inventory, debtor, सब अपने आप इस सेल्स के बेसिस पे निकल जाएँगे। तो बहुत इजी था ये आपका। और फिर लास्ट में रेशो का ही उन्होंने क्या दे दिया, थ्योरी भी दे दिया। क्या दे दिया, थ्योरी भी दे दिया। रेशो का ही न्यूमेरिकल, रेशो का ही थ्योरी। अब इनके बेसिस पे न्यूमेरिकल तो देखो चार चैप्टर सॉलिड करने, उसमें तो कोई राय दो राय नहीं है। अब बात आती है कि सर थ्योरी में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या हैं। पहले तीन यूनिट तो थ्योरी है ना, तो उसमें नॉर्मली एक तो आपका What do you mean, uh, what do you understand by the auditing और how it is beneficial from the point of view and entrepreneur. तो इसमें वही इंपॉर्टेंस, ऑब्जेक्टिव वगैरह, बेनिफिट वगैरह पूछे ऑडिटिंग के। अब ध्यान रखना, पहला चैप्टर तो सॉलिड होना ही चाहिए, उसमें से एक क्वेश्चन तो कंफर्म आता ही आता है, ठीक है। और कई बार मैंने कहा था ऐसे लैंग्वेज में दे देते हैं क्वेश्चन, तो बात वही है, ठीक है, उसके बेनिफिट ही बताने हैं। जैसे देखो, accountancy is an, uh, necessity while the auditing is luxury for a business enterprise, do you agree? Give the reason for your opinion and examine the critically the role of auditing in the efficient, honest और इकोनॉमिकल कंडक्ट ऑफ बिजनेस कंसर्न। तो ये जब ऐसे आपको स्टेटमेंट में दे दें, तो मैंने कहा था शुरू भी आपको स्टेटमेंट से करना है, ख़त्म भी स्टेटमेंट से करना है, लेकिन बताने वही बेनिफिट्स वगैरह ही हैं, ठीक है ना। उसके आगे देखिए, explain the different type of audits in brief. तो टाइप्स ऑफ ऑडिट है उनको ब्रीफ में पढ़ लेना, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी कुछ अलग भी दे देते हैं, वो कोई डिटेल में पूछ लें, तो अगर ब्रीफ आपको पता है सब तरह के ऑडिट का, तो अपन उसमें लिख सकते हैं। फिर थर्ड इसमें देखें, what is the an audit programme और how should it be constructed, give the necessity of the good audit program. तो उसको गुड ऑडिट प्रोग्राम में क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए वो बताना है। सेकंड में एक तो difference between verification and valuation, what are the duties of auditor with the respect to valuation of stock. फिर discuss the various method of appointment of company auditor in brief. और एक ये, हालांकि ये आपका अपॉइंटमेंट वाला जो है ना, ये आ भी चुका है पहले, लेकिन फिर भी दोबारा आ सकता है। एक an auditor in watch dog not a blood hunt, in this uh, in the light of the statement narrate the duties of company auditor और also give a concern case law. तो इससे रिलेटेड जो केस है जिसके अंदर ये स्टेटमेंट दिया गया था वो आपको समझाना है, ठीक है। उसके बाद में थर्ड में अगर अपन बात करें तो ऑडिट रिपोर्ट का मीनिंग और describe the features importance of audit report. फिर एक आपका distinct between the clean report, qualified report of an auditor और draft and imagery clean report in the manner prescribed under the act. Fourth और फिफ्थ में तो मैंने कहा आपको क्या करनी है, न्यूमेरिकल अच्छी तरह करके जाना है। फिर भी जैसे फर्स्ट आपका Management Accounting वाला है, जो थ्योरी वाला चैप्टर है उसे पढ़ सकते हो, और इसमें फाइनेंशियल एनालिसिस की जो टेक्निक्स हैं, ठीक है, वो पढ़ सकते हो। बाकी इन दोनों में तो आपको न्यूमेरिकल करके जाना चाहिए ताकि अच्छा स्कोर कर सके, ठीक है। तो ये चीज़ें आप कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स को सबको शेयर भी कीजिएगा, और देखते हैं इस पे कितने लाइक आते हैं, क्योंकि लाइक से हमें पता चलता है कि बच्चों को ये पसंद आया है या नहीं आया। बाकी इसमें और कुछ जानना हो तो आप कॉल या WhatsApp कर सकते हो, ये हमारे <clears throat> नंबर वगैरह दे रखे हैं, ठीक है। चलिए, thank you.